झारखंड में अधिकारियों और बाबुओं की कारस्तानियों की कहानी पुरानी है। घोटाला हो, गबन हो या वित्तीय अनियमितता, अब और विभाग के हिसाब से बड़े और छोटे जरूर हो रहे हैं, लेकिन झारखंड को लूटने का यह खेल राज्य गठन के बाद से ही शुरू है और जारी भी है। ताजा मामला है कांके के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के निर्माण से जुड़ा हुआ और गबन के सूत्रधार हैं अर्जुन मुंडा के कार्यकाल में भवन निर्माण विभाग में अभियंता रहे दीपक कुमार, जो अभी हजारीबाग में कार्यपालक अभियंता है। चार करोड़ की लागत से बन रहा यह स्वास्थ्य केंद्र आज तक नहीं बन पाया है, जबकि निर्माण की राशि खत्म हो चुकी है, यानी कि दीपक कुमार ने यह राशि डकार ली। इस स्वास्थ्य केंद्र का जायजा लिया है हमारे सहयोगी आकाश भार्गव ने, तो हालात वहां पर कैसे थे आप खुद देखिए।
सरकार की एक बहुत ही महत्वाकांक्षी परियोजना थी। उस परियोजना के तहत तमाम पीएचसीज के अंदर डॉक्टरों का आवास, इसके अलावा जो पैरामेडिकल स्टाफ हैं, नर्सेस हैं, उन सभी के लिए आवास का निर्माण कराया जाना था। इसके लिए सरकार ने एक लंबी चौड़ी योजना भी तैयार की। लगभग तमाम पीएचसीज में चार करोड़ से पाँच करोड़, छः करोड़ रुपए तक के यह प्रोजेक्ट तैयार किया गया। उसी योजना के तहत कांके स्थित पीएचसी में भी साढ़े चार करोड़ रुपए की योजना से आवासों के निर्माण का कार्य शुरू कराया गया। लेकिन आप तस्वीरों में देखिए, 2010 में यह परियोजना शुरू हुई, लेकिन तस्वीरें कहानी खुद ब खुद बयां करती हैं कि आज इनकी स्थिति क्या है और किस तरह से ये जो नवनिर्मित आवास कहे जा सकते हैं आज धाराशायी होने के कगार पर हैं। कहीं लंबी लंबी झाड़ियां उगाई हैं तो कहीं पेड़ उगाए हैं और किसी में भी खिड़की दरवाजे सही सलामत नहीं बचे हैं। जाहिर सी बात है, साढ़े चार करोड़ रुपए में से साढ़े तीन करोड़ रुपए की निकासी भी कर ली गई। जो असिस्टेंट इंजीनियर हुआ करते थे इस इलाके के मिस्टर दीपक कुमार, उन्होंने सवा तीन करोड़ से साढ़े तीन करोड़ रुपए की राशि की निकासी कर ली, किंतु ठेकेदार का भुगतान नहीं किया गया, जिसकी वजह से यह कार्य बीच में ही रुक गया। और स्थिति यह है कि यहाँ ना तो डॉक्टर्स रहते हैं और न ही नर्सेस रहती हैं और न ही पैरामेडिकल स्टाफ रह पाते हैं और बिल्डिंग बिल्कुल जर्जर अवस्था में है। कभी तौर पर ठेकेदार ने अपने स्तर से एक परिवार को रख रखा है जो यहाँ की देखभाल करें। जी मैडम, बताइए कि आप कब से रह रहे हैं और क्या स्थिति है यहाँ की?
मेरा यहाँ हो गया पाँच साल से, पाँच साल से रह रहे हैं और यही चो, चोरी चमारी होता था। जैसे कि वहाँ का देखा जाए ताला टूटा है, ऊपर का ताला टूटा है, गिट्टी बालू जितना था सब चोरी होता था। तो उसी थ्रू हमें ठेकेदार ने रखे और बोले कि आप रहिए और देख रेख आप कीजिए। जब से हम रहे हैं तो एक बार दिने दिन में ताला तोड़ा गया, फिर दोबारा हम एक दो गो यहाँ बताए भी, दो तीन बार थाना पुलिस भी की है कि सामान तोड़ा जा रहा है, ठेकेदार को भी हम लोग खबर करते हैं, कुछ पैसा भी हमारा भी रुका हुआ क्योंकि उनको नहीं मिला तो हमें भी नहीं मिला कि एक रहने के लिए हमको छत मिला है और हम उसका देख रेख कर रहे हैं।
शराबखोरी, जुआबाजी, ये सब तो यहाँ निश्चित तौर पर होता होगा, क्योंकि ऐसे
हाँ, पहले होता था लड़की नहीं, हम लोग जब रहते थे बिल्डिंग में लड़की बाजी ताश सब होता था, लेकिन जब से हम लोग रहते हैं तब से नहीं।
ये सरकारी व्यवस्था है, ये सरकारी व्यवस्था है जिसके तहत असामाजिक तत्वों के लिए यहाँ पर बाकायदा कुछ ऐसी संरचनाएं खड़ी कर दी गई ताकि वो यहाँ आराम से आएं, आराम से बैठें और आराम से शराब पिएं, जुआ खेलें या फिर दूसरे गलत काम करें। इन तमाम कार्यों के लिए सरकार ने उनके लिए एक लंबा चौड़ा प्रोजेक्ट तैयार कर दिया। हालांकि यह प्रोजेक्ट था डॉक्टर्स के लिए, नर्सेस के लिए, पैरामेडिकल स्टाफ्स के लिए, ताकि कांके और आसपास के इलाके में रहने वाले लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं हासिल सक, हो सकें। लेकिन बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं तो लोगों को हासिल न हुई। ये जरूर सुनिश्चित हो गया कि यहाँ पर असामाजिक तत्वों के लिए पर्याप्त जगह की व्यवस्था कर दी चली जा रही है। कैमरा पर्सन कौशल के साथ आकाश भार्गव, News11 Bharat, ranchi.